स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पे। तो आज हम लेकर आए हैं Social science का सब्जेक्टिव प्रश्न। सबसे पहले हम लोग देखते हैं दीर्घ लघुत्तरीय प्रश्न इतिहास का। तो एक नंबर में लिखा है कि स्लम पद्धति की शुरुआत कैसे हुई। दूसरा लिखा है कि औद्योगिक क्रांति के किन्हीं दो सकारात्मक प्रभावों का उल्लेख करें। अगला क्वेश्चन है तीन नंबर सर्वहारा वर्ग क्या है। चौथा क्वेश्चन है जिनेवा समझौता पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। पांचवा लिखा है स्वराज पार्टी की स्थापना का उद्देश्य क्या था। और छठवां के औद्योगिकरण ने किस प्रकार उपनिवेशवाद को जन्म दिया। तो इस छः गो में से मात्र तीन गो क्वेश्चन बनाना है, जिसके लिए दो अंक निर्धारित है। इसके बाद देखते हैं दीर्घोत्तरीय प्रश्न। सात एवं आठ दीर्घोत्तरीय प्रश्न है, जिसमें से किन्हीं एक का उत्तर देना है और प्रत्येक के लिए चार अंक निर्धारित किया गया है। सात नंबर दीर्घोत्तरीय प्रश्न है, लिखा है कि जर्मनी के एकीकरण में बिस्मार्क की भूमिका का वर्णन करें। आठ नंबर दिया कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की भूमिका की विवेचना करें। उसके बाद है राजनीतिक विज्ञान यानी कि पॉलिटिकल साइंस है, इसमें नौ से बारह तक लघुत्तरीय प्रश्न है। इनमें से किन्हीं दो प्रश्नों का ही उत्तर देना है और प्रत्येक के लिए दो अंक निर्धारित किया गया है। नौ नंबर की सत्ता में क्षैतिज वितरण और ऊर्ध्वाधर वितरण में अंतर स्पष्ट करें। दस नंबर की समवर्ती सूची का क्या अभिप्राय है। ग्यारह नंबर प्रश्न है ग्राम पंचायत की आय के स्रोत बताइए। बारह नंबर है कि बिहार में हुए छात्र आंदोलन के प्रमुख कारण क्या थे। उसका तेरह चौदह दीर्घोत्तरीय प्रश्न है, जिसमें से एक ही का जवाब देना है, चार अंक उसके लिए निर्धारित किया गया है। लिखा है तेरह नंबर की संघीय शासन व्यवस्था की प्रमुख विशेषता लिखिए। चौदह नंबर लिखा है कि नगर परिषद के संगठन और कार्यों का वर्णन करें। अगला है अर्थशास्त्र का क्वेश्चन, पंद्रह से अठारह तक लघुत्तरीय प्रश्न है, जिसमें से दो का उत्तर देना है और प्रत्येक के लिए दो अंक निर्धारित है, यानी चार प्रश्न में से दो प्रश्न का जवाब देना है। पंद्रह नंबर लिखा है प्रत्यक्ष विदेशी निवेश से आप क्या समझते हैं। सोलह दिया है कि अर्थव्यवस्था को परिभाषित करें। सत्रह है कि आर्थिक अवसंरचना क्या है। अठारह है कि कोपरा क्या है। उसके बाद दीर्घोत्तरीय प्रश्न है, दीर्घोत्तरीय प्रश्न उन्नीस एवं बीस दीर्घोत्तरीय है, जिसमें से किन्हीं एक का उत्तर देना है और प्रत्येक के लिए चार अंक निर्धारित किया गया है। उन्नीस सौ लिखा है कि उन्नीस सौ इक्यानवे में आर्थिक सुधारों से आप क्या समझते हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक सुधारों से आप क्या समझते हैं। भारत के इन सुधारों की आवश्यकता क्यों हुई। उसके बाद बीस नंबर लिखा है कि आर्थिक विकास क्या है। आर्थिक विकास एवं आर्थिक वृद्धि में अंतर की व्याख्या करें। इसमें से किसी एक का उत्तर देना है। अगला है भूगोल का क्वेश्चन, जो इक्कीस से छब्बीस तक दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, यानी कि छह क्वेश्चन है, जिसमें से किन्हीं तीन प्रश्नों का ही उत्तर देना है।
इक्कीस नंबर लिखा है खनिज क्या है। बाईस लिखा है लौह अयस्क के प्रमुख उत्पादक राज्यों के नाम लिखिए। तेईस लिखा है कि तापीय प्रदूषण को परिभाषित करें। चौबीस लिखा है कि नदी घाटी परियोजना को बहुउद्देशीय बहुउद्देशीय क्यों कहा जाता है। पच्चीसवां प्रश्न है कि मृदा के किन्हीं दो प्रकारों का संक्षिप्त विवरण दीजिए। छब्बीस है कि सतत विकास क्या है। सत्ताईसवां प्रश्न है कि भारतीय अर्थव्यवस्था पर, ये जो है दीर्घोत्तरीय प्रश्न है, भारतीय अर्थव्यवस्था पर वैश्वीकरण के प्रभाव की व्याख्या करें। और अट्ठाईस है भारतीय कृषि के निम्न उत्पादकता के क्या कारण है। इनमें से किन्हीं एक प्रश्न का ही उत्तर देना है। अगला है आपदा प्रबंधन, इसमें उनतीस से बत्तीस तक लघुत्तरीय प्रश्न है, जिसमें से किन्हीं दो प्रश्न का ही उत्तर देना है। उनतीस नंबर प्रश्न लिखे प्राकृतिक आपदा एवं मानवजनित आपदा में उदाहरण सहित अंतर स्पष्ट कीजिए। तीस नंबर लिखे बाढ़ से सुरक्षा हेतु सावधानियों का उल्लेख करें। इकतीस लिखा है कि आग लगने की स्थिति में क्या प्रबंधन करना चाहिए। और बत्तीस लिखा है कि सामान्य संचार व्यवस्था के बाधित होने के प्रमुख कारणों को उल्लेख कीजिए। तो ये आप लोगों ने प्रश्न देखा, इसका आंसर आप लोग बना लीजिएगा और जा करके एग्जाम में लिख दीजिएगा। सेम टू सेम यही क्वेश्चन आएगा। यदि आप लोगों को दिक्कत होगा तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं, हम इसका आंसर भी, आंसर का भी वीडियो बना देंगे। थैंक यू, धन्यवाद।